अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप लोग? तो यहाँ पे मैंने मंगाया था Meesho से ये ब्रश, जो क्लीनिंग के ब्रश होते हैं, wire brush भी कहलाते हैं जो, और आजकल Meesho जो है ना धमाल मची हुई है। तो अगर आपको भी ये ब्रश चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा, वहाँ मैं लिंक डाल दूँगी, तो वहाँ से आप इसको परचेस कर सकते हैं। और इसके थ्रू आप जाएंगे तो आपको 30% 50% का डिस्काउंट मिलेगा आपको, और या फिर 100 रुपीज़ भी आपके हो सकते हैं। फर्स्ट जो आप परचेस करें उस पर सेव आप कर सकते हैं। तो जो है ना मैं आपको वहाँ पे referral code दे दूँगी, वहाँ से आप उसको बाय कर लीजिएगा। तो ये ब्रश हैं, इसके साथ एक की रिंग भी दिया है, गिफ्ट देते हैं वो लोग, डिस्काउंट भी अच्छा देते हैं। तो यहाँ पे जो ये ब्रश है ना स्टेनलेस स्टील के हैं, ये ब्रास के हैं, कॉपर जो होता है, ब्रास कॉपर I think यही होता है, और एक ये नायलॉन के हैं। तो ये जो है ना 3 ब्रश उन्होंने दिए हुए हैं। और अब जो है ना मैंने यहाँ पे सीरियसली बताऊँ तो मैंने यहाँ पे इस चूल्हे को बिल्कुल भी साफ़ नहीं किया। 8 दिन से मैंने इसकी सफाई नहीं की और हर चीज़ मैंने इस पर गिराई है। मतलब आप दूध, कॉफ़ी, चाय, आटा, ऑयल, सारा कुछ। और मैंने इतना एरिया जो है ना बिल्कुल क्लीन नहीं किया, बहुत रफ़ क्लीन हल्का सा, बाकी ऐसा क्लीन नहीं किया। तो ये देखें आप, इतना सख्त जान हो चुका है ये। अब ये 8 दिन से मैंने गंदा किया था, तो अब इसको कितनी देर लगनी है, चलो साफ़ करके देखते हैं। तो यहाँ पे जो डिश वॉशर होता है हमारा, विम वगैरह जो आता है, तो उसको मैंने पानी मिला के रखती हूँ, तो वही मैंने डाल दिया है। और फिर यहाँ पर खाने का सोडा जो हम खाने में यूज़ करते हैं वो वाला सोडा हमने डाल देना है, ठीक है। उसके ऊपर हमें वाइट विनेगर डाल देंगे। ये तीनों चीज़ें डाल के हम उसको थोड़ी देर के लिए स्टे करने के लिए छोड़ देंगे, ताकि जितनी भी चिकनाई है, गंदगी है, वो थोड़ी सी जो है ना फूल जाए, ठीक है। तो ये जो है ना हम लगा के थोड़ी देर के लिए अच्छे से उस पर रब करके और थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद फिर हम इसकी क्लीनिंग करेंगे। तो कोई भी आप इस तरह से ग्रीस वाली चीज़ें हैं या कोई भी चीज़ से आप क्लीन करें ना, तो उसके लिए ज़रूर इस्तेमाल किया करें, बहुत इफ़ेक्टिव है, ठीक है। तो हम डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं, फिर इसकी क्लीनिंग करेंगे 5 मिनट के लिए बस, ठीक है। तो 5 मिनट हो चुके हैं, क्लीनिंग मैंने शुरू कर दी है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं 8 दिन की जो है ना गंदगी थी, 8 दिन से मैंने उसको गंदा किया हुआ था, इतना ज़्यादा ढीठ किस्म का हो चुका था ये। और ऑनेस्टली स्पीकिंग 8 दिन की जो ये थी ना सारी जो भी गंदगी थी, वो मुझे 8 मिनट लगे, सीरियसली 8 मिनट लगे, इतना ज़्यादा वो हार्ड हो चुका था। तो मुझे बहुत मेहनत लगी और मैंने बिल्कुल भी इसको कट नहीं किया। फास्ट फॉरवर्ड में मैं आपको पूरा दिखा रही हूँ कि मैंने किस तरह से इसको क्लीन किया, ताकि आपको समझ में आ सके। तो ब्रश कैसे हैं, क्या हैं, आपको कुछ समझ में आ जाएगा खुद ही, क्योंकि हर एक का किचन ऐसा होता है कि यार हम लोग जो है ना भले ही कितनी सफाई करें लेकिन साइड्स ऐसे होते हैं इसमें जो कॉर्नर वगैरह ऐसे होते हैं कि वो गंदे हो ही जाते हैं। सादे काथा जो होता है, सिंपल वाला काथा जो हम यूज़ कर रहे होते हैं, उससे नहीं होता है। तो ये देखिए आप, माशाल्लाह से साफ़ हो चुका है, कोई ऐसे स्क्रैचेस नहीं आए हैं जो कि हमें बुरे लगे देख के। तो बहुत अच्छे से मेरे ख्याल से तो ये क्लीन हो गया है। और मेहनत तो यार वैसे भी लगनी थी, लेकिन इससे मुझे ख्याल से ज़्यादा अच्छे से हो गए। जो साइड में और सब में होती है ना, जहाँ पे मतलब हाथ हमारा नहीं जा पाता है, काथा जो होता है दूसरा वाला सिंपल सा वो नहीं जा पाता है, तो वहाँ के लिए बहुत अच्छा। अच्छा, ये ब्रश जो है ना सिर्फ इसके लिए ही नहीं है, और भी काफ़ी चीज़ों के लिए हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा एंड तक। तो मैंने सारी चीज़, एक एक चीज़ जो है ना इसको टेस्ट करने के लिए ब्रश वाकई में यूज़फुल हैं, इफेक्टेड हैं। पूरा जो है ना मैंने 2 घंटे क्लीनिंग की है, हर एक चीज़ पे मैंने आजमाया है, उसके बाद मैं आपको ये रिकमेंड कर रही हूँ। तो जो है आप बिल्कुल वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो आपको अच्छा लगता है, मेरी मेहनत अच्छी लगती है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। 1 लाख लाइक नहीं तो कम से कम 1000 लाइक्स दे दो, ठीक है। और दूसरा जो है ना प्यारा सा कमेंट करिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बाई चांस आप न्यू हैं <laughs> तो आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। It's free, बिल्कुल पैसे नहीं लगना है इसमें आपके। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे मोटिवेशन मिलता है। एक अच्छा सा कमेंट्स कर दीजिएगा। और अगर आपने ये ब्रश यूज़ किए हैं तो आप अपना जो है ना ओपिनियन, अपना फीडबैक भी दीजिएगा। तो ये देखें पूरा क्लीन हो चुका है भाई, कितना फर्स्ट क्लास लग रहा है, बिल्कुल नया जैसा हो गया है। और जितनी भी एरिया है ना जितना भी, वो सब हम इसको इसी तरह से क्लीन कर लेंगे। वाह जी वाह, ऐसा लग रहा है बिल्कुल नया हो गया है, चमक गया है नहा धो के। अब ये जो साइड के एरिए होते हैं ना, तो मैं पहले जो है इस तरह से जो है छुरी की नोक से साफ़ किया करती थी, क्योंकि हो ही नहीं पाते थे, उसमें अंदर से नहीं जा पाता था। तो अब ये जो ब्रश है ना, मैंने इसको यहाँ भी, अच्छा मैं इस ब्रश को जो है ना रेड वाला जो आपको दिख रहा है, ये मैं काफ़ी यूज़ कर चुकी हूँ। मैं वीडियो बनाने से पहले भी मैं इसको यूज़ कर चुकी हूँ, इसलिए थोड़ा सा ये मतलब आपको दिख रहा होगा ऐसा, तो मैं इसको यूज़ कर चुकी हूँ पहले ही। और ये देखिए आप, ये जो लगे होते हैं इसमें बोल्ट वगैरह, तो ये अच्छे से क्लीन नहीं हो पाते, तो उसके लिए बहुत अच्छा है। ऐसी जगहों पे जहाँ पे हमारा हाथ नहीं जा पाता है ना प्रॉपर तरीके से, उसके लिए बहुत अच्छा है। तो जितने भी डिज़ाइंस होते हैं, एजेस वगैरह होते हैं, तो जहाँ पे अच्छे से सही सफाई नहीं हो पाती है, आटा वगैरह और जो गंदगी होती है जाके डस्ट जम जाती है, तो वहाँ के लिए ये बहुत अच्छा है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा, तो बिल्कुल मैं इसको रिकमेंड कर रही हूँ कि ये जो है ना एक ऐसा गैजेट है, ऐसा टूल है, तो उसको तो जो है ना किचन में होना ही होना चाहिए। और इतना ज़्यादा महंगा भी नहीं है। मैंने 150 रुपीज़ का इसको बाय किया था Meesho से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रही हूँ, आपको वहाँ से या कहीं से भी आप बाय कर लें, आप डायरेक्ट अपने ऐप से कर लें या मेरे ऐप से कर लें, जैसे आपकी मर्ज़ी हो, आप वहाँ से आपको बाय कर लें। आपको मेरे थ्रू करेंगे आप, शायद थोड़ा सा आपको डिस्काउंट ज़्यादा मिल जाएगा, तो आप देख लीजिएगा अपने हिसाब से। और ये देखिए यहाँ का जो नॉब एरिया होता है ना, यहाँ तो बिल्कुल सफाई हो ही नहीं पाती, बहुत छोटे छोटे से जहाँ बोल्ट वगैरह होते हैं, नट बोल्ट, तो वो सफाई नहीं हो पाती। साथ ही जो प्लास्टिक की सामान है उसको साफ़ करने के लिए एक जो हमें नायलॉन का ब्रश दिया है। अच्छा, ब्रशेज़ जो है ना बहुत हार्ड हैं इसके, पूरी क्लीनिंग करूँगी अच्छे से, उसके बाद आपको लास्ट में ज़रूर दिखाऊँगी। तो उसके लिए ये जो है ना नायलॉन के ब्रश बहुत अच्छे हैं। अच्छा, जो टाइल्स होते हैं, टाइल्स में जो गंदगी हमारी साइड में लग जाती है और ऐसी जगह साफ़ नहीं होती, हम टूथब्रश से करते हैं लेकिन नहीं होती है बहुत, क्योंकि टूथब्रश जो होते हैं बहुत सॉफ्ट होते हैं। अब देखिए आप, इतनी गंदगी, मुझे खुद हैरत हो रही है कि यार मैंने कुछ दिन पहले ही मैंने इसको साफ़ किया था, उसके बाद जब ब्रश देखा मैं खुद हैरत पड़ गई कि बाप रे इतना गंदा था। तो आप खुद देखें कितना अच्छा साफ़ हो गया है ये। और ब्रश का हाल दिखाऊँगी मैं आपको, ब्रश भी देखिएगा कि ब्रश में कितना सारा इसमें जो है ना सारी गंदगी इतनी सारी निकली है। तो ये जो कॉर्नर्स होते हैं ना उसको साफ़ करने के लिए भी बेस्ट है। वॉश बेसिन के साइड्स जो होते हैं उसको साफ़ करने के लिए भी बेस्ट है, उसको भी मैंने किया था। ये देखें आप कितना गंदा, मतलब एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने कि इतना भी गंदा हो सकता है। तो ये टाइल्स वगैरह के जो साइड्स होते हैं इनके लिए भी बेस्ट है ये, आप इसकी भी क्लीनिंग कर सकते हैं इससे। तो देखा आपने विंडो की और जो टाइल्स होते हैं, साइड्स होते हैं और जितने भी हमारे जो है ना कॉर्नर्स होते हैं उसकी सफाई भी जो है ना टाइल्स वगैरह की और काउंटर टॉप की जो है ना इसकी सफाई आसानी से हो जाती है। चलिए आप कुछ और देखते हैं क्या साफ़ कर सकते हैं। हाँ जी, कुकर जो होते हैं ना, कुकर अक्सर मैं देखती हूँ बहुत गंदे से हो रहे होते हैं ज़्यादातर लोगों के। मैं तो जो ये है ना अभी मतलब जो हमारी छुरी की नोक होती है उससे मैं साफ़ किया करती थी, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता इस तरह से हैंडल गंदे होते हैं। तो अब मैं इससे साफ़ करके देखती हूँ कि इससे, क्योंकि अंदर साइड जो है ना नहीं जा पाता है हाथ हमारा, तो अब हम इसको साफ़ करके देखते हैं कि इससे साफ़ होता है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैंने साफ़ किया और कितना अच्छा साफ़ हो चुका है, अच्छे से ऑलमोस्ट साफ़ हो गया है कितना। अब इसके पूरे जो है ना साइड्स जो हैं वो मैं ऐसे को आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। ये देखिए आप कितने हद तक साफ़ दिख रहे हैं।
और अब इस तरफ से देखिए आप, तो ये जो है ना ऐसी जगह पे जहाँ पे हमारा हाथ नहीं जाता है या हमें छुरी की नोक से करना पड़ता है, तो यार ये बेस्ट चीज़ है। इससे बहुत अच्छी क्लीनिंग हो जाती है। आप अभी खुद देखिएगा कुकर जो है ना कितना अच्छा चमक उठेगा। तो ये अच्छी चीज़ है, अच्छी लगी मुझे। मैं अपनी फ्रेंड से कह रही थी, मेरी फ्रेंड से मेरी बात हो रही थी गुंजन से, कि वो लेने का कही थी। मैंने कहा रुको पहले मैं चेक कर लूँ कि क्या क्या इससे हम सफाई कर सकते हैं, वाकई में होती है कि नहीं होती है। तो इसलिए तो फिर मैं बिल्कुल रिकमेंड कर रही हूँ कि ये तो बहुत ज़रूरत की चीज़ है। मैंने बहुत पहले वीडियो में देखा था एक, तब से मैंने इसको सोचा था कि मैं लूँगी। फिर मैंने अभी जब मैं बुरहानपुर गई थी उससे पहले मैंने इसको बाय कर लिया था, लेकिन मैं वीडियो नहीं बना पाई थी क्योंकि मैं चाह रही थी पूरी डिटेल वीडियो बनाऊँगी, हर एक चीज़ को मुझे यूज़ करके देखना है कि वाकई में काम होता है कि नहीं। तो इसलिए मैं आपको डिटेल में वीडियो दे रही हूँ। देखिए आप कितने खूबसूरत और साफ़ सुथरा हो गया है हमारा कुकर, ठीक है। तो इस तरह से जो है ना आप सफाई करते रहेंगे अपने कुकरों की, तो वो कुकर आपके जो है ना कुकर आपके ख़राब नहीं होंगे। तो अभी मैं और आपको सफाई करके दिखाऊंगा। अच्छा, नायलॉन का जो ब्रश मैंने बताया था वो ये इस तरह से हैंडल पे साफ़ करने के लिए होता है। अब देखें हमारा हैंडल भी साफ़ हो चुका है ऑलमोस्ट, ठीक है। ये आपको सिंपल सिंपल से थोड़ी थोड़ी सी मैं क्लीनिंग बता रही हूँ। और ये जो हमारा लिड होता है, लिड के अंदर साइड का एरिया जो नहीं हो पाता है अच्छे से, तो उसके तो मैं फ़ैन हो गई यार। देखें आप कितना साफ़ हो गया है और कितनी सफाई से हो गया है। एक हिस्सा मैं आपको साफ़ करके दिखाऊंगी, बाकी का मैं बाद में करूँगी। और ये देखें आप, जब हम रबर लगाते हैं वो एरिया कितना येलो हो रहा था, और अब आप उसका देखें विजिबल रिजल्ट देखें आप। और वाकई में मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि मेरे कुकर जो है ना बिल्कुल साफ़ रहेंगे, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे लगते हैं साफ़ सुथरे बर्तन, एल्युमिनियम के जो होते हैं ना या स्टील के भी चमकते हुए रहते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखें आप कितने अच्छे साफ़ हो गया है। मेरी फ्रेंड ने कहा था मुझसे कि ये जो सिटी का एरिया होता है, ये एरिया सही से साफ़ नहीं हो पाता, वाकई में बहुत परेशानी होती है कई बार। और ये जो प्रिंट बना होता है, डिज़ाइन बना होता है, इसको भी साफ़ करना बहुत मुश्किल होता है। मैं जो इसको है ना छुरी की नोक से करती हूँ, वरना लोगों का तो जो है ना ये ब्लैक हो चुका होता है, ज़्यादातर नहीं कर पाते हैं। लेकिन मैं इसको छुरी की नोक से जितना पॉसिबल हो सकता है ना मैं उसको करती रहती हूँ साफ़, तो इसलिए ये इतना ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है। लेकिन अब जो ब्रश है ना, तो वो ब्रश से मैं साफ़ करूँगी तो धीरे धीरे से जो भी गंदगी इसमें इकट्ठा हुई है वो पूरी साफ़ हो जाएगी। और ये देखिए इस तरह से ब्लैक वाला जो स्पंज मिलता है डी मार्ट में आजकल बहुत इसमें के मिलते हैं और किसी भी ग्रोसरी स्टोर पे मिल जाएगा आप। तो इससे आपको साफ़ करने के बाद में ये आप फेर देंगे तो आपको बिल्कुल भी जो है ना एक निशान जो अजीब से दिख रहे होते हैं ना वो नहीं दिखेंगे, फिर वो इक्वली आपको दिखेंगे, वो बिल्कुल शाइन आ जाएगी। ये देखें कितना अच्छा साफ़ हो गया है। तो ये कुकर वगैरह साफ़ करने के लिए भी यार जो है ना ब्रश कमाल का है, यहाँ पे बिल्कुल हाथ नहीं जाता है, तो ये ब्रश जो है ना इससे आराम से आप साफ़ कर सकते हैं। तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, कमेंट्स करके बताइएगा, ठीक है, कैसा लगा आपको आज का वीडियो और मेहनत कैसी लगी, ब्रश कैसा लगा आपको, कौन सा क्या, वो तो 3 सेट का ब्रश होता है तो पूरा सेट ही आपको बुक करना। तीनों ब्रश काम के हैं, कमाल ब्रश हैं अपने अपने लेवल पे, तो इसलिए तो ज़रूर ले लें आप, मेरे हिसाब से तो ले लेना चाहिए। और जिनके पास है गुड यार, आप लोग स्मार्ट लोग हो <laughs> क्योंकि आपने पहले से ही जो है ना इतनी स्मार्ट चीज़ को लिया हुआ है। ये देखें आप हमारा कुकर कितना जगमग चमक उठा है। अच्छा जी, जो नायलॉन वाला जो है ना ब्रश, अब उसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो ये इस तरह से जो हमारी छन्नियाँ वगैरह होती हैं, स्टैनर जो होती हैं और भी प्लास्टिक की चीज़ें होती हैं, आप सभी मैं एक दो ही आपको दिखाऊंगी यहाँ पे, तो वो आप उसको ना इस तरह से साफ़ कर लें, क्योंकि इसके ब्रशेज़ जो है ना बहुत अच्छे हैं, खूब हार्ड हैं, खूब अच्छी क्लीनिंग हो जाती है। तो ये इस तरह से जो है ना पूरे आप साफ़ कर सकते हैं, तो आसानी से सफाई हो जाएगी। आपके जो स्पून होते हैं, पीछे का एरिया जो होता है गंदा हो जाता है, वो कर लें आप। प्लेट्स का बैक साइड होता है वो कर सकते हैं। तो सारा कुछ जो है ना आप इस तरह से कर सकते हैं इन ब्रशेस की हेल्प से। ये देखें आप, जो ये नेक होते हैं बॉटल्स के, ये नेक अक्सर गंदे हो जाया करते हैं। हमारा बोर का पानी है तो इसलिए हमारे ज़्यादा वाइट दिखते हैं कभी कभी, और उनकी सफाई ज़रूरी है, अगर नहीं करेंगे तो वो वाइट हो जाते हैं। मतलब हर एक जगह पे वाइट स्पॉट आते हैं हमारे पानी से, हमारा जो पानी है उसकी वजह से। तो ये देखें आप कितने अच्छे साफ़ हो गई है। तो ये था आज का वीडियो, I hope आपको अच्छा लगा होगा और मेरी मेहनत जो है ना पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो पूरा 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 देखना और लाइक करना, शेयर करना और सपोर्ट कर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो को प्यारा सा लाइक और कमेंट करके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ब्रश देखें आप अभी तक जैसे के वैसे हैं। चलिए ठीक है, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।